अप्रिका के बारे में अफ्रीका महादूईब को इंसानी सभिता का जन्म स्थल कहा जाता है अपनी जलवाईू, विविद्था, गहरी, सांस्कृतिक विरासत, प्राकृतिक संसाथनों और टूरिस्थ स्थलों के लिए जेज जाना जाता है धूमद रिखा के दोनों तरफ स्थित होने के वज़े से इसकी भागौलिक स्थिती यूनिक और विविद्थाओं से भरी हुई है अफ्रीका महादूईब में नदिया, पहाड, जंगल, रेगिस्तान और बरफीले ग्लेशियर सब कुछ पाया जाता है इस समय अफ्रीका में 44 संप्रभू और दो विवादित देश स्थित हैं लेकिन 19 वी और 20 वी शताबदी में जादा तर अफ्रीका पर ब्रिटिन, फ्रांस, पुर्टगाल जैसे यूरूपियन देशों का शासन था अंग्रेजों और अन्य देशों के शासन से पहले अफ्रीका 10,000 से भी जादा जंजातियों और कभीलों का घर था दुनिया के कुछ सबसे पुरानी मानव सभिताएं अफ्रीका महादवीब के भूष शेतर में पनपी थी दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे अफ्रीका और अफ्रीका से जुड़े कुछ इंट्रेस्टिंग फैक्ट के बारे में दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें चलिए अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं अफ्रीका में संयुक्त रास्रों से मानिता प्राप्त 54 देश हैं जो किसी भी महादीप से जादा हैं इन देशों में दुनिया की 15 प्रतिशत जनसंख्या निवास करती है दोस्तों अफ्रीका एक मात्र ऐसा महादीप है जिससे भूमध रेखा, करकरेखा और मकर रेखा तीनों अक्षांशिये रेखाएं गुजरती हैं साथ में मध्यान रेखा भी अफ्रीका के मध्य से गुजरती है एथियोपिया और लाइबेरिया को छोड़ कर पूरा अफ्रीका महादीप कभी न कभी बाहरी देशों के अधीन रहा है दोस्तों अलजीरिया अफ्रीका का सर्वाधिक शित्रफल वारा देश है वही नाइजीरिया सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश है अलजीरिया दुनिया के दस जर्वाधिक शित्रफल वाले देशों में से एक है मडगासकर अफरीका का सबसे बड़ा आइलेंड है ये हिंद महासागर मिस्तित है दुनिया का चौथा सबसे बड़ा आइलेंड है ये दोस्तों लागोस अफरीका महदीब का सबसे ज़ादा जनसंख्या वाला शहर है और कैरो सबसे बड़ा शहर है अफरीका की नील नदी दुनिया की सबसे लंबी नदी है ये 6,852 किलोमीटर लंबी है नील नदी दो जगों तंजानिया और विक्टोरिया जील और इथियोपिय की टाना झील से निकलती है और इजिप्ट में जाकर समुद्र में मिल जाती है दोस्तों अफरीका योरप के दक्षण में और एशिया के दक्षुन पिष्चिम में स्थित है अफरीका और एशिया एजिप्ट के पेनिनसुला पर आकर मिलते हैं जातर मैपस में पेनिनसुला को एशिया का ही पाट दिखाया जाता है अफरीका इस समय सबसे तेज गती से चंसंख्या वृद्धिवाला महादीप है तेज गती से बढ दो तिहाई से भी ज़ादा लोग इस बीमारी से पीड़त हैं तंजानिया के केनियन सीमा के पास इस्थित माउंट किलिमंजारो अफरीका का सबसे उचा पॉइंट है अफरीका में इस्थित ये एक मात्र गलीशियर है दोस्तों स्टडीज के अनुसायर दुनिया की कुछ सब सब्से पुरानी मानों सभथाएं अफरीका में विक्सित हुई प्राचीन मिश्रुकी, फेरोंनिकAK सभथा दुनिया के सब पाचीन और लंबे समय तक चलने वाली सभिताओं में से एक थी अपने वेश्य काल्व से पहले अफरीका में 10,000 से जादा विभिन भाशाओं और संस्कृतियों वाले जनजाती समूह शासन करते थे इस समय अफरीका में 3000 से जादा कबीले और जाती समूह रहते हैं दोस्तों तंजानिया, युगांडा और केनिया की सीमा परिस्थित, विक्टोरिया जील दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी ताजा पानी की जील है अफरीका में 16 देश पूरी तरह से जमीनी सीमाओं से घिरे हुए हैं इन 16 देशों की सीमा ना तो हिंद महासागर से मिलती है और ना ह महासागर से दोस्तों अफरीका में लगभग 2000 से जादा भाशाएं बोली आती हैं यूरूपे देशों के आधिपत्य के वज़े से इंग्लिश, फ्रेंच, पुर्तुगीज, आधी भाशाएं जातर शेत्रों में बोली और समझी जाती है उत्तरी अफरीका में अर्भी अफरीकस्तान दुनिया का सबसे बड़ा और गर्म मरुस्थल है दोस्तों अफरीका महदीप के जाद लोग ईसाई या मुस्लिम है लगभग 10 प्रतिशत लोग अपने इस्थारिये पारंपरिक धर्मों का नुसरण करते हैं मौरिशिस ही एकलौत आज़ा देश है जिसमें लगभग 40 प्रतिशत जनसंख्या हिंदू है दुनिया के कुल बचे हुए प्राकरतिक खने संसाधरों में से लगभग 30 प्रतिशत अफरीका में पाए जाते हैं यहां ओयल डायमंड सोना तामबा प्लैटिनम जैसे प्राकरतिक संसाधन पाए जाते हैं दोस्तों अफरीका क 65 प्रतिशत जनसंख्या कृशी पर आधारित है यहां की फल सबजी मक्का गेहूं कौफी त्यादी कृशी पदार्थों की खेती की जाती है जीडिपी के आधार पर अफरीका दुनिया का सबसे घरीब और कम जीडिपी वाला महादीप है दुनिया की कुल जीडिपी में इस महादीप का केबल 2.4 प्रतिशत हिस्सा ही है दोस्तों अफरीका महादीप के साक्षरता दर भी दुनिया में सबसे कम है गिनी, माली, नाइजर, सेनिगल, सियरा, लियोन, बेनिन, बुर्किना, फासो, चाड, इथियोपिय, इत्यादी देशों की साक्षरता दर 50 प्रतिशत जानवर हैं दोस्तों एथियोपिया दुनिया का सबसे गर्म स्थल है और ये मधिपूर्व अफरीका में स्थित है दुनिया का सबसे लंबा जमीनी जानवर जिराफ है और सबसे बड़ा जानवर अफरीके हाथी दोनों ही अफरीका में पाय जाते हैं हालाकि जराफ आस्ट लिए में भी पाया जाता है दोस्तों मुरक्य व स्थित काईरून विश्विद्याले को दुनिया का सबसे पुराना विश्विद्याले माना जाता है इसके स्थापना 869 ही स्वी में हुई थी मिश्ट्रों में इस्थित स्वेज नहर का निर्मान 1879 में किया गया था ये लाल सागर को भूमधे सागर से मिलाती है साथ अफरीका में इस्थित ब्लाइड रिवर कैनियन दुनिया की सबसे लंबी हरी भरी रिवर कैनियन है दोस्तों दुनिया की सबसे खीमती धातुव में से 40% सोना, 60% कोबाल्ट और 90% प्लाटिनम अफरीका महदीप में पाया जाता है अफरीका की लगभग 90% जमीन खेती के लायक नहीं है और केवस 0.25% प्रतिशत जमीन ही बेहतर खेती करने की स्थिती में है दोस्तों मिलत शरीरों को ममी की रूप में सरक्षित रखने की पद्धती का विकास सबसे पहले अफरीका में ही हुआ था हाल ही की मिली कुछ ममी के अफशेशों से इसकी शुरुआत 9000 साल पहले तक होनी का अंदाज अलगाया गया है दोस्तों अफरीका के जंगलों में दुनिया का सबसे बड़ा गोरिल्ला पाया जाता है अफरीका महादीप में 28 लाग से जादा भारती रहते हैं सबसे जादा भारती उपने वेशकाल में अफरीका ले जाए गए जो वहीं जाकर बस गए अफरीका महादीप के ही देश साथ अफरीका में महात्मा गांधीजी ने सबसे पहले सत्याग रह के प्रियोग की शुरुआत की थी दोस्तों अफरीका में इसलाम सबसे ज़्यादा फॉलो किये जाने वाला धर्म है इसाइध हम को मानने वाले लोग दूसरे नमबर पर हैं अफरीका महाद्वीब में ही दुनिया के सबसे बड़े मगरमच नील कुरकोडाइल मिलते हैं अफरीका को लंबे समय तक ब्लैक कॉंटिनेंट के नाम से जाना गया अभी भी अफरीका के जातर देशों को तीसरी दुनिया का देश माना जाता है दोस्तों अफ्रीकी महाद्वीब को योरप से प्रथक करने वाली जलसंधी को जिब्रालिटर संधी के नाम से जाना जाता है एथियोपिया, सुमालिया और जिबुती नाम के देशों वाले अफ्रीका के पूर्वी भाग को हॉर्ण ओफ अफ्रीका कहा जाता है केप काहिरा रिलमार्ग अफ्रीका के सबसे बड़ा रिलमार्ग है ये दक्षन अफ्रीका देश के केपटाउन शहर से मिश्र के काहिरा तक जाता है दोस्तों साउथ अफ्रीका के जोहंसबर्ग को स्वान नगर और किमबरले को हीरो का शहर कहा जाता है किंबरले खान विश्योगी सबसे बड़ी हीरा खनन खान है अफरीका में पाए जाने उष्ण घास के मैदानों को सवाना के मैदान और शीत उष्ण घास के मैदानों को वेल्ड कहा जाता है दोस्तों अफरीका के मध्यपूर में समुद्र किनारे स्थित सुमालिय देश वहां के समुद्री लुटेरों के लिए कोख्यात है सुमालिय देश के समुद्री लुटेरे आए दिन किसी ना किसी जहाज को लूट कर उसके कर्मचारियों को बंधग बना लेते हैं आधे से जादा अफरीका महदूईप घास के मैदानों या फिर रेगिस्तान से ढखा हुआ है दोस्तों अंग्रेजों के आने से बहुत पहले से अरब के लोगों ने अफरीकी लोगों को गुलाम बना कर अपने साथ ले जाना शुरू कर दिया था पांचवी सदी से ही अरब के लोग उत्तरी अफरीका में रहने वाली जनजातियों के लोगों को गुलाम बना कर खरीत फरुक्त करने लगे थे वैल दोस्तों डियूनो अफरीका के जनजाती का जीवन भी बेहदी रोचक है दोस्तों आपको अफरीकाईे में रहने वाली कुछ बेहद ही खतरनाक जनजातियों के बारे में मैं बताता हूँ हिंबा जंजाती दोस्तों कुनाइन प्रांत में रहने वाले हिंबा जंजाती में कुल 20,000 से 50,000 लोग है हिंबा ट्राइब की महिलाओं को अफरीका की सबसे खुबसूरत महिलाओं कहा जाता है लेकिन आपको बता दें कि स्ट्राइब की महिलाओं को नहानी के अजाज़त नहीं है बदना ही नहीं? ये महिलाएं हाथ तक धूने के लिए पानी का इस्तेमाल नहीं कर सकती हलाके खुद को साफ सुतरा रखने के लिए इन महिलाओं का अपना एक खास तरीका है हिंबा जनजाती की महिलाएं नहानी के जगे खास जड़ी बूटियों को पानी मोबाल कर उसके धुएं से अपनी बॉड़ी को फ्रेश रखती हैं ताकि उनसे बदबुनाए इस हर्ब के खुश्बू से इनकी बॉड़ी कभी नाना हाने के बाद भी अच्छे स्मैल करती है इस ट्राइब की महिलाएं अपनी स्किन को धूप से बचानी के खास तरह के लोशन का इस्तिमाल करती हैं ये लोशन जानवर की चरबी और हेमेटाइट के घूल से तयार किया ज की जाता है यहास लोशन उन्हें की कीडों के काटने से भी बचाता है इन महिलाओं को रैड वैन के Navi जाना जाता है मसी जनजाती दोस्तों अफ्रीगा की मसाई जनजात अंपने अनोखे कल्चर को जिंदा रखने के लिए हजारा सालों के बाद भी आज इस भी बिना आधनिक संसाधनों के जीवन गुजार रही है मसाई जनजाती को चरवाहों और योध्धाओं की रूप में जाना जाता है यह जनजाती तंजानिया और केनिया के जंगले रिगिस्तानी इलाकों में नवास करती है इस जनजाती के लोग सरकारी नियम और कानून पर नहीं चलते बलके इनके अपने बनाए मौकिक नियम काईदे हैं जो इनकी जिन्दगी के सभी पहलों को समीटे हुए हैं मसाई समुधाय में समूह का बुजर्ग पुरुष मुखिया होता है और उसी के फैसले माने जाते हैं जुलू ट्राइब दोस्तों दक्षड अफ जानवर की बली चड़ाई जाती है और उसे काफी पैसे और गिफ्ट भी मिलते हैं कारो ट्राइब इथियोपिया दोस्तों इथियोपिया में रहने वाले कारो समुधाय के लोग बीमार बच्चों को श्रापित मानते हैं यहां कमजोर्या देव्यांग बच्चों को के घा टुताव देते हैं कारो समुधाय क Dolopa बीमार बच्चों को श्रापित मानते हैं इसके अलावा AGर कोई बच्चा कमजोर है देव्यांग है तो वह भी श्रापित माना जाता है इसके अलावा जुडबा पैदा हुए बच्चे रहले के उपर दांथ हो वह भी श्रापित की category में आते हैं गाँवालों का मानना है कि अगर इन बच्चों को जिंदा छोड़ दिया गया तो गाँव में प्रलया आ जाएगी महामारी फैल जाएगी और गाँवालों की मौत हो जाएगी इसलिए इन बच्चों को मार दिया जाता है तो दोस्तों आज की वीडियो में बस क्दुक्रिया